दोस्तों नमस्कार, आज हम Listeriosis in Goat के विषय में बात करेंगे। जैसा कि दे आपको इस वीडियो में देखने को मिल रहा कि ये गोल गोल घूम रही है और गर्दन को एक ही साइड मोड़े हुए है और यूनिलैटरल Circling कर रही है। और इसमें क्या होता है, जो है जानवर सुस्त रहता है और असेंडिंग टाइप का इन्फेक्शन होता है और भोजन खाना छोड़ देती है, बुखार रहता है, गोल गोल घूमती है जैसा कि देखें, और नाक बहती है, जीभ बाहर रहती, कभी-कभी निकालती है और लार गिरती रहती है। और इसमें जो है आई लिड ड्रॉप होता है, जिस तरह पैरालिसिस होती है उसी तरफ वो घूमती है और मैस्टिकेटरी जो मसल्स होती है वो पैरालिसिस होती जाए हो जाती है, जिसके कारण अगर ये चारा मुंह में ली है तो मुंह में ही लिए रहती है, उसमें भोजन फंसा हुआ रहता है और मजल डेविएटेड रहती है और ये चिल्लाती है और वहीं पे बैठ जाती है, सुस्त हो जाती है और ऐसा ये लक्षण जो है दिखाती है। और इसका जो है उपचार हम जो high dose of procaine penicillin का forty four thousand milligram international IU जो है पर केजी के हिसाब से हम देते हैं और उसके बाद dexamethasone high dose one milligram पर केजी के हिसाब से देते हैं।